Hello guys, welcome back to my channel. तो गाइस मैं आज आपको फाइव Tubeless Tyres के बारे में बताऊंगा। तो गाइस ये वीडियो पल्सर यूजर्स के लिए कुछ ज़्यादा ही काम आएंगे, तो आप लोग वीडियो को ध्यान से देखिए। तो गाइस आप सभी को तो पता ही है कि जो पल्सर्स का ब्रेकिंग सिस्टम वो ज़्यादा खास नहीं है। अगर आप किसी स्पीड पे जा रहे हो, अगर आपको इंस्टेंट ब्रेक लगाना पड़ा तो अगर आप इंस्टेंट ब्रेक यूज़ किया तो आपका जो बाइक के टायर है वो रुक जाएगा, लेकिन जो बाइक के जो मूवमेंट है वो रुकता नहीं और आपको थोड़ा ज़्यादा ही मूवमेंट ले जाता है। और गाइस जो पल्सर का स्टॉक टायर है वो ज़्यादा खींचता नहीं है अगर आपने बर्नर वगैरह या स्टंट वगैरह नहीं किया तो। इतना बकबक करने से क्या होगा, मैं अपना टायर ही दिखा देता हूँ आपको, चलिए।
तो गाइस ये आप लोग देख सकते हैं यूरो ग्रिप वाला टायर, ये स्टॉक टायर है, ये अभी तक दो साल पार कर चुका है, लेकिन अभी भी इसका ग्रिप चल रहा है और ये लगभग एक साल तक चलेगा। अभी हम आपको किलोमीटर्स पे दिखा देते हैं।
तो गाइस ये आप लोग किलोमीटर देख सकते हैं twenty two thousand six hundred eighty six. तो ट्वेंटी टू थाउजेंड अभी लगता है थर्टी टू थाउजेंड तक ये चलेगा टायर। तो गाइस अभी जो हम आपको टायर्स के बारे में बताएंगे वो हम तीन डिफरेंशिएट करेंगे। उसका मतलब हम आपको प्राइस में डिफरेंशिएट करेंगे, उसका ड्यूरेशन मतलब आप कितने किलोमीटर चला सकते हो, और ये सभी ऑनलाइन पर अवेलेबल है और ऑफलाइन पे कुछ ज़्यादा ही अवेलेबल है। और गाइस सभी जगहों पे अलग-अलग प्राइस की सेगमेंट से चलता है। तो गाइस वीडियो को जल्दी से शुरू करके ख़त्म भी कर देते हैं। तो गाइस पॉइंट नंबर वन पे हमने रखा है टी वी एस टायर्स को। तो गाइस उसका जो फ्रंट टायर है वो आपको नाइनटीन हंड्रेड से टू थाउजेंड के बीच में आपको मिल जाएगा, और उसका जो रेयर टायर है वो टू थाउजेंड नाइन हंड्रेड और थ्री थाउजेंड के बीच में आपको मिल जाएगा। और गाइस आप चाहो तो टायर खींच जाने तक आप उसको चला सकते हो, लेकिन मेरा मानिए तो फिफ्टीन थाउजेंड से ट्वेंटी थाउजेंड किलोमीटर के बीच में आपको चेंज कर लेना चाहिए, और उसको आप ऑनलाइन पर भी या ऑफलाइन पर भी आपको इजीली से मिल जाएगा। तो गाइस पॉइंट नंबर टू पे हमने रखा है अपोलो टायर्स को। ये टायर भी किसी से कम नहीं है। इसका जो फ्रंट टायर है वो आपको टू थाउजेंड टू हंड्रेड या टू थाउजेंड थ्री हंड्रेड से स्टार्ट होके थ्री थ्री थाउजेंड के बीच में मिल जाएगा, और उसका जो रेयर टायर है वो थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड से three thousand eight hundred nine hundred में आपको मिल जाएगा। तो गाइस इस टायर को भी आप बहुत दिन तक या बहुत दूर तक चला सकते हैं, लेकिन मेरा मानिए तो ये ट्वेंटी थाउजेंड किलोमीटर या ट्वेंटी फाइव थाउजेंड किलोमीटर के बीच में आपको नया लगाना चाहिए। इसको भी आप ऑनलाइन पर बहुत आसानी से मिल जा सकते हैं। तो गाइस थर्ड नंबर पॉइंट पे हमने रखा है सेट टायर्स को। इसका जो फ्रंट टायर है उसका प्राइस सेवनटीन हंड्रेड और एटीन हंड्रेड के बीच में आता है, और उसका जो रेयर टायर का प्राइस है वो टू थाउजेंड नाइन हंड्रेड से थ्री थाउजेंड के बीच में आता है। इस टायर को भी आप बहुत दूर तक या बहुत दिन तक टायर खींच जाने तक आप चला सकते हैं, लेकिन मेरा मानिए तो इस टायर को भी आप ट्वेंटी थाउजेंड किलोमीटर और ट्वेंटी फाइव थाउजेंड किलोमीटर के बीच में आप चेंज कर लीजिए। ये टायर भी आपको ऑनलाइन पे बहुत आसानी से मिल जाएगा।
तो गैस उसके बाद आते हैं हम फोर्थ पॉइंट पे और हमने फोर्थ पॉइंट पे रखा है जेके टायर्स को। तो उसका जो फ्रंट टायर है वो आपको 2000 से 2200 रुपीज़ के बीच में मिल जाएगा और उसका जो रेयर टायर है वो 2500 या 3000 के बीच में आपको मिल जाएगा। और गाइस इस टायर को भी आप खींच जाने तक चला सकते हैं, लेकिन मेरा मानिए तो आप 18,000 किलोमीटर और 20,000 किलोमीटर के बीच आप इसको चेंज कर लीजिए और उसको आप ऑनलाइन पर भी बहुत आसानी से परचेज कर सकते हैं। तो गाइस अभी हम आते हैं लास्ट पॉइंट पे। तो गाइस हमने पॉइंट नंबर फाइव पे रखा है एमआरएफ टायर को। उसका जो फ्रंट टायर प्राइस है वो आपको एटीन हंड्रेड रुपीज़ या टू थाउजेंड रुपीज़ के बीच में आपको मिल जाएगा और उसका जो रेयर टायर प्राइस है वो आपको टू थाउजेंड एट हंड्रेड या थ्री थाउजेंड के बीच में मिल जाएगा। तो गाइस आप लोग इस टायर को भी खींच जाने तक चला सकते हैं, लेकिन मेरा मानिए तो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड किलोमीटर और थर्टी थाउजेंड किलोमीटर के बीच में आप नया डाल लीजिए। और गाइस सभी टायरों में से अभी तक हमने जो कुछ भी बोला तो ये उस टायर सभी टायरों में से ऑनलाइन पे इसको आसानी से आपको परचेज कर सकते हो।
तो guys hope you like the videos. अगर वीडियो को अच्छा लगे तो LIKE करें, कमेंट करें और चैनल को SUBSCRIBE कर दीजिए। Thank you. So I I.